हाय डियर फ्रेंड, आप सभी कैसे हैं? आशा करता हूँ अच्छे होंगे, कुशल मंगल होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं सॉइल मैकेनिक्स। सॉइल मैकेनिक्स का ये नेक्स्ट लेक्चर है जिसमें मैं आपको डिराइव करके बताऊंगा कि कैसे W into G equal to E into S या S into E equal to W into G, ठीक है। ये मैंने जो, अ, लिखा है ना वैल्यू, इसी तरीके से आपके एग्ज़ाम में पूछा है। देखिए यहाँ पर विंटर 2019 में इसी तरीके से prove that W into G equal to E into S. S को ना एस आर भी लिखता है कई बार, W into G equal to E into S R भी लिखता है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज मत होना, ऐसी ही है, ठीक है। डिग्री ऑफ सेचुरेशन इसको बोला जाता है। तो कैसे इसको डिराइव कर रहा हूँ, कॉन्सेप्ट के साथ समझिए, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने थ्री फेज डायग्राम ड्रॉ करके बताया है। यहाँ पे जो सॉलिड है ना, सॉलिड पार्टिकल सॉइल का, उसका वॉल्यूम मैंने वन लिया है, यूनिट वॉल्यूम लिया है, ठीक है। और इसका जो वाटर है, वाटर का जो, अ, वॉइड रेशियो है वो ई डब्ल्यू और पूरा वॉइड जो है वो ई, ठीक है, ई लिया है, पूरा वॉइड जो है वो ई लिया है, ठीक है। वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स ई है और volume of water E W और स्पेसिफिक ग्रेविटी जी, ठीक है। तो अब वॉल्यूम ऑफ सॉलिड वन है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए डिग्री ऑफ सेचुरेशन का फॉर्मूला क्या होता है। डिग्री ऑफ सेचुरेशन का अगर फॉर्मूला देखोगे तो volume of water upon volume of voids होता है। डिग्री ऑफ सेचुरेशन का फॉर्मूला देखेंगे तो volume of water upon volume of voids होता है। तो इसमें वॉल्यूम ऑफ वाटर की जगह पे ई डब्ल्यू और वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स क्या है, नेचुरल ई है, ठीक है। फिर बाद में ई डब्ल्यू अगर आप देखेंगे तो ई इंटू एस आ रहा है, ये इक्वेशन वन ले लो। फिर बाद में आप देखोगे कि E W equal to E कब होगा, E W equal to E कब होगा, जब फुल्ली सेचुरेटेड हो जाएगा, ठीक है। जो एयर का वॉइड्स है उसमें भी वाटर फिल हो जाएगा तो फुल्ली सेचुरेटेड हो जाएगा, तो E W equal to E होगा, ठीक है। मतलब एस की वैल्यू वन आ रही है तब। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वाटर कंटेंट का फॉर्मूला क्या होता है। वाटर कंटेंट का अगर फॉर्मूला अगर आप देखेंगे तो क्या होता है, weight of water upon weight of dry soil, weight of water upon weight of dry soil. और इसके बेस पे ये जो फॉर्मूला है E into W into rho और ये डब्ल्यू डी इंटू वन, ये कैसे आया है, यहाँ पर मैंने यहाँ पर समझाया है, यहाँ पर कि अगर रो डब्ल्यू करते हैं, ध्यान देना, रो डब्ल्यू मतलब क्या होता है, weight of water upon volume, weight of water upon volume of water, यही होगा ना, weight of water upon volume of water, ठीक है। यहाँ वाटर की बात कर रहे हैं ना, वाटर की डेंसिटी क्या होती है, उसकी वेट अपन उसका वॉल्यूम, तो वही चीज़ तो मैंने लिखा है, उसका weight, weight of water upon उसका वॉल्यूम ई डब्ल्यू, ठीक है। तो अगर वेट ऑफ वाटर करते हैं तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन अगर करें तो E into W into rho होगा, और वही चीज़ यहाँ पर लिखा है। सेम वही ड्राई डेंसिटी का करते तो इसका जब वॉल्यूम देखते हैं ना तो उसका वॉल्यूम ड्राई, उसमें क्या करते हैं, देखो यहाँ पर डी इक्वल टू क्या लिखते हैं, डब्ल्यू डी अपॉन वी लिखते हैं, वी डी जो सॉइल का वॉल्यूम है, और सॉइल का वॉल्यूम कितना है, वन है, तो ये फॉर्मूले में वैल्यू पुट किए। फिर उसके बाद से देखो यहाँ पर ध्यान देना बहुत इंपॉर्टेंट है, वाटर कंटेंट का ये फॉर्मूले से ये आया, ये आपने देखा, और जी की वैल्यू क्या होती है, रो ड्राई डेंसिटी अपन कोई मटेरियल की डेंसिटी अपन वाटर की डेंसिटी। ये ग्रेविटी, स्पेसिफिक ग्रेविटी का मैंने बताया है प्रीवियस, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो प्रीवियस वीडियो देखो कि जी की वैल्यू, वाटर कंटेंट की वैल्यू और डिग्री ऑफ सैचुरेशन की वैल्यू। देखो तीन चीज़ें हम कर रहे हैं। पहले हमने किया डिग्री ऑफ सैचुरेशन को लेके तो ये वाला फॉर्मूला इक्वेशन आया, फिर बाद में वाटर कंटेंट लिया तो ये आया, फिर स्पेसिफिक ग्रेविटी किया तो ये आया। और इसमें देखो ड्राई डेंसिटी की वैल्यू अगर यहाँ पे देखती हो तो ड्राई डेंसिटी के बेस पे जी इंटू रो डब्ल्यू आ गया, और ये ड्राई डेंसिटी की वैल्यू ये वाले वैल्यू में इसमें इसमें पुट कर देंगे, ठीक है, इसमें पुट करेंगे तो देखो वाटर कंटेंट की वैल्यू क्या आ गई, E into rho W into E W into rho W और ड्राई डेंसिटी की value G into rho W, तो rho W rho W cancel, water content की वैल्यू क्या आ गई, ई डब्ल्यू अपॉन जी आ गया, ठीक है, ई डब्ल्यू अपॉन जी आ गया। यहाँ पर देख सकते हैं ई डब्ल्यू इंटू जी आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान दो कि ई डब्ल्यू की वैल्यू जो थी ना, ई डब्ल्यू की वैल्यू वो इसमें पुट कर दो, ई डब्ल्यू की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दोगे, चाहे या तो पहले तो मैंने क्या किया यहाँ से ए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दिया, ठीक है, डब्ल्यू इंटू जी हो गया ई डब्ल्यू की जगह पे, और ई डब्ल्यू की वैल्यू हमने क्या लेकर आया था, ई इंटू एस लेकर आए थे, ई इंटू एस, तो E into S E W की वैल्यू पुट कर देंगे तो ये मेरा ये फॉर्मूला प्रूफ होके आ जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से सबसे पहले हमने क्या किया था, डिग्री ऑफ सैचुरेशन की वैल्यू से मुझे ई डब्ल्यू की वैल्यू, देखो यहाँ पर मैं स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ। डिग्री ऑफ सैचुरेशन से मुझे ई डब्ल्यू इक्वल टू क्या मिला था, ई इंटू एस मिला था। वाटर कंटेंट से मुझे क्या मिलेगा, वाटर कंटेंट से एक तो मुझे ये, ये वाला फॉर्मूला मिलेगा, इस फॉर्मूले से मुझे डब्ल्यू इंटू जी मिल जाएगा, ठीक है, और डब्ल्यू इंटू जी के फॉर्म से ये E W equal to W G मिलेगा, और ये यहाँ पर पुट कर देंगे तो मुझे ये फॉर्मूला डिराइव होके आ जाएगा, ठीक है। नहीं समझ में आया है तो एक बार और रिपीट करके देखो, रिपीट करके देखो। देखो यहाँ पर फिर से एक बार और मैं बता देता हूँ। सबसे पहले तो ये वाला फिगर से मैंने बता दिया, फिर बाद में ये डिग्री ऑफ सैचुरेशन की वैल्यू पुट करके ये वाला मुझे मिला, ठीक है। फिर उसके बाद से वाटर कंटेंट यूज किया, तो वाटर कंटेंट यूज करते हुए मेरा ये पहले फॉर्मूला आया था, फिर बाद में स्पेसिफिक ग्रेविटी से ये वाला वैल्यू आई और ये वैल्यू को मैं स्पेस ये वाटर कंटेंट में पुट किया तो मेरा ये वैल्यू आया और इस वैल्यू से ये आ गया, इस वैल्यू से ये आया और ये जो वैल्यू आ गई इसको इक्वेशन वन में पुट कर दिया तो ये मेरा फॉर्मूला प्रूफ होके आ गया। इस तरीके से मैं इसको हैंस प्रूफ कर लेता हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चंस देखते रहिए और आपका डेरिवेशन इस प्रकार से आसानी से हो जाएगा, ठीक है। बाकी नोट्स तो है ही है ऑलरेडी, ठीक है। जिसको नोट्स की ज़रूरत होगी वो ज़रूर संपर्क करेगा। चार पाँच दिन में ये कंप्लीट हो जाएगा, पाँच छः दिन लगेंगे तो नोट्स कंप्लीट हो जाएगा। तो फिर उसके बाद से संपर्क करिए, आपको नोट्स भी अवेलेबल करा देंगे। तो देखते रहिए और अपने फ्रेंड दोस्त मित्र हैं उनको भी शेयर करिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं ड्राई डेंसिटी के फॉर्मूले जो हैं उसको डिराइव कैसे करेंगे, क्योंकि वो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने बताया था, ये क्वेश्चन कब पूछा है देख लीजिए, ये विंटर 2019 में ये क्वेश्चन पूछा है। जो जीटीयू का, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ जीटीयू, ठीक है, जीटीयू का विंटर का 2019 गुजरात टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी का, ठीक है, क्योंकि मैं उस यूनिवर्सिटी में मैं पढ़ाता हूँ, ठीक है, उस यूनिवर्सिटी के एफिलिएटेड है एक कॉलेज, ठीक है, एक कॉलेज है जो इस यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है, तो उस कॉलेज में मैं पढ़ाता हूँ। और ये उसकी वाटर यूनिवर्सिटी सॉरी यूनिवर्सिटी का पेपर है विंटर 2019, उसमें ये क्वेश्चन पूछा है और इसको मैंने प्रूव करके बताया, ठीक है। ऐसे ही कुछ और क्वेश्चन पूछे हैं, वो चीज़ें भी मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा कि ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके और आप अपने आप को बेटर बना सकें, ठीक है। बेटर बनना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अपने आप को बेस्ट बना तभी सकते हो जब पेशेंस रख के कुछ वीडियोज मैं जो प्रोवाइड कर रहा हूँ उस वीडियोज़ को देखो, ठीक है। फालतू का टाइम पास मत करो, इन वीडियो को देख के अपने आप को, अभी पढ़ाई का समय है तो पढ़ाई करके अपने आप को बेटर बना लो। सो देखते रहो और अपने फ्रेंड को शेयर करो। So thank you for watching this video.